हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है Prashant Jain and welcome to another question of the day. ये क्वेश्चन भी दोस्तों IOQM के अंदर आया था और एक ऐसा क्वेश्चन है जो इजीली JEE मेन के अंदर भी आ सकता है, JEE Advanced के अंदर भी आ सकता है। पिछले कुछ सालों में स्पेसिफिकली इन 2022 JEE मेन ने बहुत सारे क्वेश्चन recurrence relation के पूछे, जिसके अंदर इफेक्टिवली हमें पैटर्न्स आइडेंटिफाई करने थे, राइट? पैटर्न्स हम लोगों को आइडेंटिफाई करने थे। तो अब ये क्वेश्चन है, the sequence is defined by A zero one, A one minus four है, ए एन प्लस टू, ये दे रखा है हमें। Find the number of positive integer divisors of a square 50 minus a forty nine a fifty one, right? तो इस क्वेश्चन के अंदर देखिए, एक मेथड अपने आप लोग सोचते हैं कि यार अगर आप लोगों को ये इसका अवेयरनेस है तो मेथड वन जो सोचते हैं ना, वो ये सोचते हैं कि यार ये है ना, देखो दोस्तों इसको क्या बोलते हैं, recurrence relation of order two, linear recurrence relation of order two. इसको राइट में लेके आ जाओ, आपको ये मिल गया, राइट। अब इसमें जनरली क्या होता है, जो स्टैंडर्ड मेथड होता है ना, वो ये होता है कि इसको इस इक्वेशन से रिप्लेस करो, राइट, न्यूटन सम जिसको बोलते हैं, और इसके रूट्स हो गए अल्फा और बीटा। तो आपका जो ए एन है ना, पी टाइम्स अल्फा की power n plus Q times beta की पावर एन आ जाएगा। एंड जनरली हम लोग पी और क्यू इन दोनों इक्वेशन से निकालते हैं, इन दोनों इक्वेशन से हम लोग निकालते हैं, करेक्ट। अब इसके अंदर है ना, क्योंकि इमेजिनरी रूट्स आ रहे हैं तो बहुत कुछ हम लोग कर नहीं सकते। तो अब हम लोग क्या सोचेंगे, थोड़ा दिमाग लगाने की कोशिश करें। हम लोग क्या दिमाग लगाएंगे कि यार हमसे ये पूछा है, क्या पता, क्या पता ये जो एक्सप्रेशन है ना, ये कुछ स्पेशल सीक्वेंस बन जाए, ऐसा हो सकता है, पॉसिबिलिटी है। और इसका वैलिडेशन मुझे कैसे मिल रहा है मैं आपको बताऊं, मुझे इसका वैलिडेशन कैसे मिल रहा है मैं आप लोगों को बहुत इजीली बता देता हूं। मुझे इसका वैलिडेशन ऐसा मिल रहा है, एक क्वेश्चन था JEE Advanced के, JEE मेन के अंदर, जिसके अंदर ये लिखा हुआ, राइट। अब देखिए, अगर मैं एक नई प्रोग्रेशन मानूं बीएन को, बीएन ऐसी मानूं, तो बीएन मेरी एपी बन गई ना। तो मैं क्या करूंगा, यहां पे भी सेम थॉट प्रोसेस रखूंगा। मैं क्या बोलूंगा कि यार मैं टीएन निकालने की कोशिश करूंगा। टीएन क्या होगा, A N square minus A N minus one A N plus one. आप देखिए मुझे टी फिफ्टी निकालना है, मुझे टी फिफ्टी निकालना है। अब मैं एक काम करूंगा, देखो मुझे यहां पे तीन कैरेक्टर्स हैं मेरे पास, तीन कैरेक्टर्स हैं। अब मैं क्या करता हूं, ए जीरो मेरे पास वन है, ए वन मेरे पास माइनस फोर, मैं ए टू निकालता हूं, कुछ पैटर्न देखने की कोशिश करता हूं। ए टू मेरा क्या आएगा, minus four A one minus seven a zero, ठीक है ना। तो ये कितना हो गया सिक्सटीन, है ना, minus four into minus four sixteen होता है, minus seven equal to nine, ठीक है। अब मैं एक बार टी वन निकालता हूं, टी वन कितना आएगा, टी वन कितना आएगा, a one square minus a zero into eight. अब ए वन कितना था भैया, माइनस फोर तो सिक्सटीन, ए जीरो वन है और ए टू नाइन है, तो ये हो गया सेवन, ठीक है। अब मैं ए थ्री निकालता हूं, ए थ्री कितना हो जाएगा, minus four a two minus seven a one, तो minus four into nine minus seven into minus four, right. तो ये कितना हो गया, minus thirty six plus twenty eight, minus eight हो गया, minus thirty six plus twenty eight, ठीक है ना। अब देखो टी टू निकालने की कोशिश करता हूं, a two square minus a one a three, a two कितना nine eighty one minus a one कितना है minus four minus eight, forty nine. ओ हो हो, अब देखो अब थोड़ा मजा आ रहा है मेरे को, ये सेवन, ये सेवन की पावर टू, अगर सेवन की पावर थ्री आ गया मजा आ जाएगा। टी थ्री के लिए मुझे ए थ्री चाहिए, a two a four, a three पास है मेरे पास, ए फोर नहीं है, ए फोर मैं निकालता हूं, minus four a three minus seven a two, ठीक है ना। माइनस फोर ए थ्री कितना हुआ, minus eight, minus seven a two कितना हुआ नाइन, तो ये कितना आ गया thirty two minus sixty three minus thirty one, ठीक है ना। अब देखो ए थ्री कितना हुआ नाइन, एट सिक्सटी फोर हो गए, माइनस ए टू कितना हुआ नाइन माइनस थर्टी वन। अब इसको इवेल्युएट करते हैं, ठीक है। थर्टी वन नाइन जा कितना होता है, थर्टी वन नाइन जा टू सेवेंटी नाइन, तो two seventy nine plus sixty four, three hundred forty three. वाह वाह वाह, हो गया अपना काम, we are done here, right. तो कभी कभी क्या होता है ना, ऐसे पैटर्न देखने से हो जाता है। थ्री फोर्टी थ्री इसका आ गया, इसका मतलब मैं क्लियरली कह सकता हूं कि टी एन सेवन की पावर फिफ्टी हो जाएगा, और टी एन अगर सेवन की पावर फिफ्टी हुआ, टी एन अगर सेवन की पावर फिफ्टी हुआ तो फिर नंबर ऑफ डिवाइजर्स कितने होते हैं, नंबर ऑफ डिवाइजर्स का फॉर्मूला कितना होता है, अगर मान लीजिए डी एन हमें निकालना है, एन अगर प्राइम नंबर की पावर ए, प्राइम नंबर की पावर बी ऐसे रहता है, तो a plus one into b plus one ऐसे फॉर्मूला होता है। तो आपका यहां पे डी कितना आ जाएगा, टी फिफ्टी, T fifty कितना आ गया? 51। तो आंसर आपका आ जाएगा 51। 51 इज द करेक्ट आंसर। अब ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां पे पैटर्न बना के सॉल्व हो गया है। दोस्तों इसका जो फॉर्मल मेथड है वो out of the scope of JEE, मतलब JEE के स्कोप से बहुत बाहर। तो JEE क्या करता है ना, बहुत अमेजिंग जो थियरीज होती है ना, जैसे चाइनीज रिमाइंडर थ्योरम एक बहुत अमेजिंग थियरी है। JEE ने अरिथमेटिक प्रोग्रेशन के अंदर उसका एक स्पेशल केस बना के पूछ लिया। वो स्पेशल केस है ना, कुछ स्पेशल पैटर्न मेथड से हो सकता है। जैसे ये पैटर्न मेथड है, इसको मैं पैटर्न मेथड बोलता हूं। तो ये पैटर्न मेथड जो है ना, जिसके अंदर आप कुछ कुछ चीजें लिख के देखते हो और पैटर्न ढूंढने की कोशिश करते हो, ये थॉट प्रोसेस मेंटल एबिलिटी की है। इसको आप अगर फॉर्मली करने जाओगे तो it is going to be a three four three page four page fifteen minute exercise. पंद्रह मिनट थोड़ी है हमारे पास JEE Advanced के लिए। तो हम JEE Advanced में क्या करेंगे, तुरंत ऐसे लिख के देखेंगे और कुछ पैटर्न ढूंढने की कोशिश करेंगे। इनवेरिएबली इनवेरिएबली ये जो बनता है बहुत आसान मेथड बनता है, करेक्ट। सो आई होप दोस्तों आप लोगों को ये वाला क्वेश्चन भी क्लियर हो गया। It was a very amazing question and highly probable to come in JEE 2024। So इस सीरीज को फॉलो करते रहिए ताकि आप लोगों को इसी तरह के अमेजिंग क्वेश्चन मिलते रहे। Let's crack it.